अल्राइड ये स्ट्रेंट्स लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं आप डिटील के साथ जो है वो क्लासिफिकेशन को देख चुके हैं नेक्स हमारा आईोप्लाइन में टॉपिक जो आ रहा है वो है आईसो मेरिजम ऑचवाई और यतने भी आईसो मारिजम हम देखेंगे kamu के क्या कहा जाता है आईसो मर्स कहा जाता ह क्या होता भी आईसो मरिजम इसमें हम मॉलेकुलर फाईमूला जो रोता है क्या होता है बटा Same और Different क्या होता है Arrangement Of Atoms या structure उनका क्या होता है Different होता है काफी students हो है इस topic के हवाले से बड़े confused होते है कि सर्ट्रिक्स बताएं क्या होते है है ठीक है कितने आइसो मर्स बनेंगे अलकेन के अलकीन के अलकाइन के तो पहले आप एक जनरल लेक्टर जो है वो समझने फिर मैंने आपके लिए ट्रिक्स है वो अरेंज करकर रखे में ताके इस किसम के आपका रॉंग ना हुआ बात फिर एमसी की हो रही है तो आपके सामने अभी सिस्ट्रांस का पूशा गया एमडी कैट के तूर साओं नाइंटीन के एक्जाम में पूशा गया है ठीक हो गया यानि के हमें एक्जाम्पल का पता होना चाहिए और यह पता होना चाहिए कि यह ग जैसे मिसाल के तोर पे कार्बन वन है नो आईसोमरिजम नो आईसोमरिजम थ्री है नो आईसोमरिजम ठीक होगे बर्ट कार्बन फोर से स्वावन जो है हम आईसोमरिजम का फिनॉमिना जो है वो अब्जर्व करते हैं जैसे मैं देखें भी मैं लिखता हूँ pentane c5 h12 इसके 3 isomers बनते हैं भी ठीक है यह देखें बटा cs3 cs2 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 cs3 n pentane है cs3 ch cs3 cs2 and cs3 यह क्या हो गया बटा iso pentane हो गया and what about this one कितना हो गया यह बटा that is the neopentane normal pentane iso pentane and neopentane बट याद अखिएगा के कावन के वेलंसी जो मैंने आपको बताई थी वह हमने 4 ही रखनी है तमाम का molecular formula same है structure formula क्या है different है ठीक है तो further इसको मैं दरा classify कर देता हूँ भी कितनी types है of isomerism सबसे पहले हमारे पास है structure isomerism इसके बाद geometric isomerism है और optical isomerism है ठीक है इसमें क्या होगा भी यह तमाम किसम के जो हमारे पास compounds होते हैं यह structure isomerism को जो है वो exhibit करते हैं शो करते हैं ठीक है और इसमें क्या होता है बटा जो arrangement होती है of the atoms वो क्या हो जाती है different हो जाती है categorize कर लेते हैं भी सबसे पहले chain isomerism पता चाल रहा है आपको भी difference किसका होगा carbon chain का हमें difference नजर आएगा ठीक है state हो सकती है इसी example को मैं लिख देता हूँ अलग से लिखने की जुरुद नहीं है यह देखे normal pentane isopentane and neopentane यह जो तीनों के तीनों isomers है किसके pentane के यह क्या कौन सी isomerism को शोग कर रहे है बटा chain isomers को शोग कर रहे है carbon chain जो है वो अलग तरीके से state भी हुए सकती है branch भी हो सकती है iso form में हो सकती है neo form में भी हो सकती है ठीक है जी next आते हैं बटा position isomeryism नाम से पता चल रहा आपको molecular formula सब में same होना है तो difference क्या होगा यह देखें मेटा difference with respect to same functional group functional group की जो position है ना वो different हो जाएगी जैसे मैं आपके सामने example लिखता हूं भी CH3 CH2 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 CL one chlorobutane one chlorobutane और अगर मैं ऐसे लिख दूँ बिटा इसको क्या कहें गया two position पे लग गया है यह one two three four तो इसका नेम क्या होगा two chlorobutane तो one chlorobutane और two chlorobutane अगर MCQ कुछा जाए कौन सा isomerism शो करते हैं भी position isomerism को शो करते हैं भी ठीक है अब आते है next one C-type इसकी functional group isomerism अब इसमें से MCQ बना हुआ है NMDCAD 2021 में इसी में से बना वा है उसको भी मैं आपको idea देता हूं भी molecular formula same होगा difference क्या होगा भी differ with respect to functional groups ठीक है कौन कौन से इसमें शो करते है दरा यह बाहर में रखना है आपने example लेख रहा हूं यहां पर बैटा alcohols और ethers ठीक है यह exhibit करते हैं functional group isomerase example देखें इसकी जी सबसे पहले अगर मैं difference की बात रहूं के सर पता कैसे चलेगा हमें यह देखें ज़रा CH3 CH2 OH CH3 O CH3 अपर जो है यह क्या है ethyl alcohol है ठीक है ethanol और lower क्या है बेटा di methyl ether और यह क्या था ethyl alcohol दोनों में आपको क्या सेम नजर आ रहा है alcohol और ether में functional group change हो गया but molecular formula क्या है same है अब यहां पर super trick की बात करते हैं यह देखें heading देता हो मैटा super trick क्या है सबसे पहले तो identification जैसे यह देखें type of isomerism exists in the compound this one पता करते चड़ेगा यह क्या लिखा वह मैं आपको super trick बता रहा हूं यह देखें alcohols और ether के लिए ऐसे add कर देता हूं भी for alcohols and ether we have the formula cn as 2n plus 2 और साथ में o लिखा होगा वही ठीक है यह किसको represent करेगा alcohols को plus ethers को अच्छा अगर double plus 2 है साथ में oxygen है तो alcohols लीथर्स है अगर double है hydrogen carbon से ठीक हो गया यह देखें न वेटा 2n आ गया जनी double किया जाएगा उसको अगर यहां पर होते है c4 h2 into 4o c4 h कितने होगे 8 होगे यहां पर कितने बनेगे 10 बनेगे ठीक है अच्छा यह किसको show करेगा भी aldehyde को और ketone को और अगर ऐसे हो cn h2n o2 यह तो बढ़ रहे असान है oxygen 2 होगे हैं भी that describe the carbozolic acid plus esters यह trick का अपने याद रखना है जैसे अब मैं solve करता है mcq c2 h6 o cn h2n plus 2 o यह इस formula को follow का रहा है c2 है ठीक है और 2 into 2 4 4 plus 2 6 हो गया यह किसकी बात हो रही है बटा अलकोहल और ethers की बात हो रही है और यह कौन सी जो है वह functional group तो answer हमारा क्या होगा they exhibit the phenomenon of functional group isomerism ठीक है अब अगर वह यह पूछता है अगली बात के बताएं भी इस formula के regarding कितने isomers बन सकते हैं फिर हमने क्या करना है टू है थ्री है या फोर है वह कोई भी दे सकता है उसके लिए trick या देखलें मैटा सुपर tricky चाल रहा हमारा यहां पर मैं लिख देता हूँ यह देखें मैटा यह हैं carbons ठीक हो गये यह carbons को लिख रहा हूँ और यहां पर लिख रहा हूँ isomers को 1 2 3 4 और 5 ठीक है देखें भी 1 1 2 4 8 यह याद रख लेंगे carbon 1 है तो एक isomers 2 है तो 1 3 है तो 2 4 है तो 4 और 5 है तो कितने हो जाएंगे 8 हो जाएंगे लगा के देखते हैं इसको यानि अगर मैं इसी को लिखता हूँ बटा देखें C4 यहां पर अपर किसी भी बिलाए करने alcohols पे LD हाइड पे या carboxyl पे किसे भी बिलाए करने मैं शुरू करता हूँ alcohol से C4 H 2 इंटू 4 प्लस 2 और 7 में को प्रिक याद हो जाता तो फिर कोई शू नहीं रहता भी C4 H9 ठीक है और OH ऐसे ही बनेगा ना यह यह देख ले C4H9OH यह क्या बना alcohol एथर कैसे बनेगा भी CS3O CS2 या ब्रेक्टी लिख लें बिटा CS2 CS3 ऐसे ही है मगर एक और तरह का भी बन सकता है यह देखें CS3 CS2O CS2 CS3 यह दोनों एथर हैं तो पर आद नमबर देख लें 4 के गेंस्ट 4 बन रहे हैं भी तो alcohol के कितने isomers बन रहे हैं 4 अगर CS2 आता है के इस formula से number of isomers of alcohol कितने बनेगे 4 ठीक है और एथर के कितने बनेगे भी यह देखें यहाँ पर number है 1 और यहाँ पर number क्या है 3 छोटा number जो होगा उसको लिखेंगे no, नही not या ignore और इसको लिखेंगे yes accepted 3 3 के against है 2 ठीक है मगर इसका एक और भी बान रहा है यहाँ पर है 2 यहाँ पर भी 2 तो 2 के against कितने बान रहे है 1 2 और 1 कितने होगे 3 3 और 4 कितने होगे 7 तो total number of isomers कितने बने 7 जिसमें से 4 हैं alcohols के और 3 है ethers के ठीक है बिटा और इसी तरह आपने जो है बाकी भी ट्रिक्स तो हो याद रखने वह भी मैं साथ में बतायता हूँ आपको यह देखें भी क्योंकि अभी बाद इसके साथ टैज्स थी तो मैंने इसलिए साथ में टैज्स कर दी है पहले ऐसे करते हैं इसको complete करते हैं फिर alkane, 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 alkane के भी सुपर ट्रिक्स साब दे शेयर करता हूँ मैं ठीक है कहाँ दर पहुंचे थे हम बिटा functional group की तरह पहुंचे थे आगे move करता हूँ मैं डी की तरफ इसके बाद हमारे पास है बिटा metamorism metamorism में भी molecular formula same होता है different क्या होता है भी differ with respect to the position of carbon ठीक हो गया है on the sides of functional group यहां बुक में लिखाव है भी unequal distribution होती है किसकी carbon atoms की ठीक है functional group same होगा इसमें जैसे मैं आपके सामने लिखता हूँ मिटा यह देखें यह उपर मैंने अभी लिखा था यही वाला CS3O CS2 CS2 CS3 CS3 CS2O दोनों में देखें difference क्या है ether तो है यह क्या है भी methyl N-propyl और यह ether methyl N-propyl ether और यह क्या है भी di ethyl ether दोनों में metamorism शो हो रहा है इसका भी MC कुछ solve करते है भी look at that यह आपके सामने structure दिया हुआ भी ठीक है obviously दोनों साइट पे carbon है यह ketone को शो का रहा है बटा ऐसे है this one वो कहता है भी कि यह कौन सा phenomenon हम शो करवा सकते हैं भी position है alpha पे metamorism है beta पे tartomorism है या बोथ हैं भी है position कैसे है position की तरब मैं आता हूँ position में मैंने कहा था भी differ with respect to the same functional group position change करता है metamorism में भी तो कुछ ऐसे ही है यह देखें जो position है इसकी वो differ कर रही है तो यह नहीं रहा कर चेक करें तो इसको position भी कहा जा सकता है और metamorism भी कहा जा सकता है confusion है तो मैं बना जेता हूँ यह देखें इसको अगर मैं ऐसे लिखूं CS3, CS2 C double bone O CS2, CS3 तो इसकेस में देखें बेटा 1, 2, ठीक होगे 3, 4 & 5 3 पे ketonic group आ चुका है भी ठीक है? 3 pentanon बनेगा और इसकेस में क्या बन रहा है? 1, 2, 3, 4, 5 2 pentanon क्याने keton की position different हो रही है position तो है और उसके साथ-साथ carbon की distribution भी आपको अलग-अलग नजर आ रही है तो यह फिर metamorism भी है तो answer क्या बनेगा हमारा? both A and B is the right answer ठीक है? next आते हैं बेटा last one है tartomerism tartomers form में within the molecule change दाते है shifting और proton होती है यह देखें जरा amino acids की example है this one यहां से आप proton जो है वो shift कर सकते हैं तो क्या बनेगा भी? negative N3 positive and this one ठीक है? तो within the molecule जब shifting और proton होगी तो उसको हम क्या कहेंगे? tautomeric form कहा जाएगा, tautomerism कहा जाएगा ठीक है? यह होगी detail अब दूसरी जो है geometric isomerism जिसके MCQ आ चुका हो है यह भी लिखा हो है मैंने 2020 का और यह लिखा हो है 2019 का पहले समझाता हूँ फिर MCQ solve करते हैं तो अगर आप मुझे allow करें to remove यहां से मिटा दो इतनी space काफी है फिर हम दुबारा use कर लेंगे शियर रहे और राइट next कौन सी मैं कह रहा था पिटा next we have geometric isomerism इसमेh molecular formula भी same होता है structure formula भी same होता है तो difference क्या होता है यह देखें they differ किसकी तरफ से बटा with respect to position of the same substitute orientation in space space में जो उनकी arrangement है orientation है वो change हो जाएगे कुछ बातें इसमें यार रखने हैं आपने सिंगल बॉर्ण में यह शो नहीं होता पिटा डबल बॉर्ण में शो होता है यानी alkenes family में और one alkenes show नहीं करते पिटा ठीक है two alkenes में हम इनको observe करते हैं भी ठीक है अगर two position पे substitution नहीं है further फिर भी इसको observe किया जा सकता है मैं example लिखता हूँ आपके सामने यह देखें बिटा CH2 double bond CH2 होगा नहीं होगा भी क्यूंके देखें नगा यहां पर दोनों side पे अगर आपको देखें बिटा तो यह one alkeni नहीं होगा भी next देखें अगर CH3 CH double bond CH CH3 one two three four tube urine है यह देखें था C double bond C H CH3 H CH3 यह कौन सी आपको position अजर आ रहे है बिटा this is यह same जो हमारे पास substituents हैं वो same plane पे हैं यह cis position है और अगर मैं ऐसे कर दूँ इसको देखें अब same plane पे नहीं है यह क्या बनेगा trans ठीक हो गया alken clear हो गया इसको solve करते हैं अभी कहां पर है यहां पर क्या है hydrogen है तो जब आप change भी कर देंगे change करने से कोई फरक नहीं पड़ेगा इसमें अच्छा अब अगर आप यहां पर देखें इसको यहां पर द्रॉआ करूँ यह देखें द्रा this one this one यह देखें द्रा यह कौन सी position है cis है अगर इसको ऐसे कर दिया जाए है पिटा cs3 यह कौन सी बन जाएगी trans इसमें possible है यह हमारा answer है यह बला सारा इसमें अगर देखा जाए एक not possible इसमें possible नहीं है ठीक है यह भी clear हो गया पिटा next देखें which of the following shows cis trans isomerism this example this one this one this one हम इसको कर देखें भी carbon carbon के दर्मियान double bond है ठीक है एक तरफ free chloroides attached है एक तरफ H है तो ऐसे करना पड़ेगा मुझे H C L और यहां पे C L और C R तो देखें दरा नहीं हो सकता भी यह different plane पे भी है और same पे भी है possible नहीं है CH2 double bond CH2 इसमें भी possible नहीं है C2H2 BR2 यह carbon है HBR HBR तो अगर मैं इसको flip करूँगा तो यह transposition बन सकती है बटा okay है यह यह answer है हमारा C2H2 CCL4 है कितने hydrogen दें भी 2 है यह लें भी कितने को rise लगाने है 4 तो यह मुझे bond भी खतम करना पड़ेगा यहां से ठीक है अब जाके position satisfy हुए possible होगा नहीं होगा बटा मुमकीन है नहीं है single bond आगे है clear होगी यह बाद चलें भी तो गट 25,000-plus MCQ's practice test for FSC and MDCAD preparation Download Stars Academy e-learning app Link is given in the description below and start your excellent preparation today